मंडल कारा में रविवार को गैंगस्टर अमन सिंह की हत्या के बाद पुलिस और प्रशासन के वरीय अधिकारियों की मौजूदगी में लगातार सर्च अभियान चलाया जा रहा है। इस क्रम में बुधवार को भी देर रात तक जेल में सर्च अभियान चला। इस दौरान एक मोबाइल बरामद किया गया। इसको लेकर धनबाद थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई। सनद रहे कि अब तक जेल से दो पिस्टल, आठ मोबाइल, पेन ड्राइव और अन्य कई आपत्तिजनक सामान बरामद हो चुके हैं। इस सिलसिले में पाँच प्राथमिकी दर्ज हो चुकी है। रितेश उर्फ सुंदर का कराया गया मेडिकल। इधर अमन सिंह हत्याकांड में पूछताछ के लिए पाँच दिनों के रिमांड पर लिए गए रितेश यादव उर्फ सुंदर का बुधवार को सरायढेला थाना की पुलिस ने सदर अस्पताल में मेडिकल कराया। भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच रितेश को लेकर पुलिस अस्पताल पहुँची थी। वहाँ जाँच के बाद उसे पुनः थाना वापस ले जाया गया। अस्पताल एवं पुलिस सूत्रों के अनुसार प्रतिदिन रितेश का मेडिकल कराया जाएगा। इस क्रम में चिकित्सकों ने उसकी पूरी जाँच की। कुछ और कैदियों को रिमांड पर लेने की है तैयारी। पुलिस सूत्रों ने बताया कि अमन को गोली मारने के आरोपी रितेश को रिमांड पर लेकर पूछताछ चल रही है। कई वरीय अधिकारियों ने पूछताछ की। इस क्रम में रितेश से मिले संकेतों एवं जानकारी के आधार पर पुलिस जेल के कुछ और कैदियों को रिमांड पर लेकर पूछताछ करेगी ताकि इस हत्याकांड का खुलासा हो सके। नीरज सिंह हत्याकांड के शूटर सागर और चंदन ने जताई हत्या की आशंका। सागर सिंह ने वीसी से पेशी के दौरान अदालत में कहा, जेल प्रशासन दूसरी जगह भेज हत्या करा देगा। जेल प्रशासन ने कोर्ट को दी अमन की मौत की लिखित सूचना। जेल प्रशासन ने अमन सिंह की मौत की लिखित सूचना जिला एवं सत्र न्यायाधीश, मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी एवं न्यायिक दंडाधिकारी की अदालतों में भेज दी है। इस आधार पर उक्त अदालतों में अमन सिंह से संबंधित वादों की सुनवाई बंद करने का आदेश दिया जाएगा। जेल प्रशासन ने हमें तीन दिन में सेल में बंद कर रखा है। खाना पानी भी नहीं दिया जा रहा है। मेरी हत्या की साजिश रची जा रही है। मुझे सुरक्षा दी जाए। जेल प्रशासन मुझे दूसरी जगह भेजकर मेरी हत्या करा देगा। उक्त बातें नीरज सिंह हत्याकांड में धनबाद जेल में बंद यूपी के शूटर सीबू उर्फ सागर सिंह ने बुधवार को पेशी के दौरान जिला एवं सत्र न्यायाधीश अखिलेश कुमार की अदालत में कही। अखिलेश कुमार की अदालत में उसने कहा कि अमन सिंह ने भी हत्या की आशंका जताई थी। वहीं पेशी के दौरान चंदन सिंह ने भी अपनी हत्या की साजिश रची जाने की बात कही। सनद रहे कि आरोपियों की प्रार्थना पर बुधवार को पूर्व विधायक संजीव सिंह को छोड़ बाकी सभी आरोपियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर कोर्ट में पेशी कराई गई थी। सुनवाई शुरू होते ही आरोपियों सागर सिंह उर्फ शिबू, विनोद सिंह, चंदन उर्फ सतीश उर्फ रोहित और कुर्बान अली के अधिवक्ता ने अदालत में आवेदन देकर कहा कि उन्हें अपने मुवक्किल से बात करनी है, इसलिए उन्हें पेश कराया जाए। सुनवाई के दौरान बचाव पक्ष के अधिवक्ता साधन राय, कुमार मनीष एवं के के तिवारी ने भी बहस की। संजीव सिंह के अधिवक्ता ने लगाया हत्या की साजिश का आरोप। बुधवार को अदालत में सुनवाई के दौरान झरिया के पूर्व विधायक संजीव सिंह के अधिवक्ता मोहम्मद जावेद ने कहा कि 16 अगस्त 2023 को अदालत ने रिम्स की रिपोर्ट के आधार पर संजीव सिंह को बेहतर इलाज के लिए एम्स दिल्ली भेजने का निर्देश दिया था। इसके 111 दिन बीत जाने के बाद भी जेल प्रशासन ने उन्हें एम्स नहीं भेजा है। उन्होंने आरोप लगाया कि जेल प्रशासन संजीव सिंह को तिहाड़ जेल भेजकर उनकी हत्या करवाना चाहता है। अधिवक्ता जावेद ने बहस के दौरान कहा कि सरकार न इलाज मुहैया करा पा रही है और न ही सुरक्षा। मोहम्मद जावेद ने कहा कि क्या आईजी जेल न्यायालय से ऊपर है?